यह जो संस्ता है वेस्पिकर की संस्ता है वेस्पिकर की कॉपरेटिव है पूना में हम कच्रा कलेक्शन का काम करते हैं यह हर एक सीटी में हर एक शेहर में वेस्पिकर रहते हैं वो इसा बैग लेकी गुंगते हैं रोड का कच्रा बिंगते हैं कंटेनर का कच्रा बिंगते हैं पूना में ये काम हुआ है कि जो बैग लेके घूमते थे उनको डोर टोर कनवर्ट किया है ये काम हम उदर कॉर्पोरेशन के साथ कर रहे हैं क्यूंकि जब हम कच्रा डोर टोर उठाते हैं उदर MSW 2000 की हिसाब से जो कच्रा बनाता है उसने सेपरेट करना चाहिए गीला और सु 30-40% सेग्रेशन हो रहा है जब डोर टोर सेग्रेशन होता है तो हमारा वेस्पेकर वैसा ही आलग बकेट में लेके जाता है सुका और गीला और सुका कच्रा फिर कानून की हिसाब से मतलब PMC Act बोल रहे हैं कि 2000 के बाद जो सुसाइटी बनी है वो सुसाइटी में खत का कोई प्रिला कच्रा उदर जाता है सुका कच्रा हमारी वेस्पेकर लेकी जाती है उसमें से वो सेग्रिएट करती है रिसाइकलेबल और नौन रिसाइकलेबल रिसाइकलेबल मट्रे लो रिसाइकलिंग के लिए भेजती है जो नौन रिसाइकलेबल है वो बहुत कम रहता है तो प्रेक फाइनली कौर्पोरेशन की जिम्मेदारी है, वो उठाता है. फिर हम पूना में क्या कर रहे है कि कष्रे का क्रपोरेशन का लोड कम कर रहे है, बहुत सारा, तो इसकी यदे मौडल की वज़र से उनका बहुत सारा खर्चा बच रहा है. तो भोलो वेकल का खर्चा है, मैंटेनंस का है, ड्राइवर का है तो हम बहुत करोड में खरचा बचा रहे हैं तो उन में से कोई थोड़ा सा अड्मिनिस्ट्रेटिव चार्जेस कॉर्पोरेशन हमको दे रहे हैं उसमें से हम संस्ता चला रहे हैं में 4 28 में यह मॉडेल शुरू हुआ और वट का कि Betty यह मॉडिय साये हुआ था तो 2013 में खतम हुआ तो उस lish तब हमने बोला था कि यह मॉडेल सुस्टेनेबल होगा वो एशल ईस्टेने बल होगा कि यह वेस्पिकर की कॉपरेटिव है तो वेस्पिकर उनकी कॉपरेटिव चलाने के लिए उसके इंकम से 5% संस्ता को पे करेंगे तो अभी ये तो हो रहा है लेकिन सब ये इंटर्नल चैलेंज हमको है कि सब वेस्पिकर ये 5% पे नहीं कर रहे बोलो चेक में पेमेंट संस्ता कर आता है तो रिगूलर 5% आता है लेकिन जो cash में वह लेते हैं जीधर चेक पेमेंट नहीं है उदर वेश्विकर आके हर मेने पाच टका नहीं पेकरते हैं तो थोड़ा सा उसमें थोड़ा ग्याप है लेकिन यह कर सकते हैं हम लोग एक है तो यह पास साल में यह दो साल 2013 में यह मयू कतम हुआ बीच में के जो दो साल है उसमें से कोई कॉर्पोरेशन ने हमको अड्मिनिस्ट्रेटिव चाज़ेस नहीं दिये हैं तो यह पास साल में हमने 2300 लोगों को डो-डोर कनवर किया है और चार लाग घर हम कवर्ड कर र्यहां बोलो तो हम आधा पुना कवर्ड कर रहे हैं और यह 2 साल में हम वैसे बोलो तो जितना कोईरेशन उसमें हम सेल्प संस्टेण है लेकिन आभी बहुत सारी आधा पुना बचा है और ये भी है कि जब हमने 2007 में यमयू साइन किया था तब पुना का हाउस होल्ड्स सेवन लाग बोल रहे तब कॉर्परेशन आज के डेट में वह बहुत बढ़ा है पुना बहुत इंक्रीज हो रहा है और उसकी हद भी बढ़ है तो अभी हॉस होल्ड्स बढ़ रहे तो हमको पर्परेशन अभी बोल रहा है कि आप यमयू में आपने बोला था आप 100% कवर करेंगे तो आपने नहीं किया है तो उस में कॉर्परेशन का भी थोड़ा कॉर्परेशन के साथ हम जब काम करते हैं आमको यह भी चालेंज़न तो एक प्राब्लम है और वो बोल रहे हैं 100% नहीं पहुंच रहे हैं आप तो लास्ट के दो इंस्टोल्मेंट वैसे नहीं देंगे तो यह हुआ दूसरा जो पूरा एक्विप्मेंट और सेप्टिगेर वेस्पिकर के कर्परेशन देने वाला था और स्लम में जो काम करने वेस्पिकर वैसे सोसाइटी से और बंगल से यूजर फी निकलती है लेकिन स्लम में सब लोग वैसे भी पूरी रहते तो 10 रुपया 20 रुपया भी टाइम पे नहीं देते तो वेस्पिकर जब काम करेगा उदर उसको कोई कॉर्परेशन पेमेंट नहीं करता है यूजर फी से ये उनका इंकम है तो यूजर फी नहीं मिलेगी तो काम नहीं करेगा ये sustainable नहीं रहेगा तो इस लम में कॉर्परेशन ने बोला था कि जितना यूजर फी मिलती है उतना लेलो और हर घर के पीछे हर मैंने हम पाच रुपया देंगे वेस्पिकर को वो पासल में कभी नहीं दिया तो इसकी वज़े से हमको भी है और एक्विपमेंट जब पूना का यह जो कच्रा कलेक्शन का मॉडल है वो एन्मार्मेंटल फ्रील है मतलब हम डिजल का कोई यूज यूज नहीं करते तो कुशकाड पे कलेक्शन करते हैं जिसको डिजल नहीं लगता जिसको एनरजी नहीं लगती वेस्पिकर ऐसा चलाते हैं तो यह एक महतोपूर्ण एक्विपमेंट है और बकेट जिसमें कच्रा उठाते हैं दोर टोर का तो यह अगर टाइम पी नहीं मिलेंगे तो हम कवरेज नहीं बड़ा सकते हैं तो यह दो चालेंज ज़िस हम हम यमयों साइन करेंगे अभी आज के दिल हम स्वच ने ओं करके दिखाया कि वेस्पिकर सर्विस प्रोवाइडर बन सकता है और हां और यह मोडल चल सकता है तो यह तो दिखा दे रहा है पूना में और अभी पूना में आप देखेंगे तो कंटेनर लेस यह बोल रही है कि दो साल में हमने 5% पर यह चलाया है संस्ता और यह अभी कॉर्पोरेशन की जुरुरत है यह मयू साइन होना तो वह बोल रहे है कि आगले 5 साल के लिए फिर मयू साइन करेंगे और फिर आप 100% पूना में काम करेंगे तो अभी चल रहा है जीबी में पास हुआ है अभी यह ह हमने थोड़ा रुखवाया है क्योंकि पिछले 5 साल में वेलफेर बेनिफिट्स वेस्पीकर को देने वाले था कर्पोरेशन जो नहीं दिया है तो इसके लिए जगड रहे हम लोग हम बोल रहे है अगर आप स्लम का पैसा नहीं देंगे एक्विप्मेंट टाइम पे नहीं देंगे तो वेस्पीकर का भी विश्वास नहीं रहता ये मॉडल पे तो उसका विश्वास लाना है कि 100% हमको पहुंचना है तो जो भी बेनिफिट्स आप देने वाले तो ये पहले वेलफेर में कुछ योजना थी जो नहीं दिये तो उनका खर्चा करना पड़ा बोलो तो ये पुश्वास नहीं दिया है तो उसने तो खर्चा किया है तो उसको रियंबर्स करेंगे तो ऐसा ड्यूस हमने दिखाया है और कॉर्परेशन ने वह फाइनली मानि किया है और ये देने वाले है फाइल तो सैंक्शन हुई है वह अगर वेस्वीकर करके अकॉंड में पैस अवीकर को ऊच जाएगा तभ हाँ में एम एमोई सा रहेंसी करेंगे अएसा बहल के रहा है और यह दो मैने में आख और मैने में सायन हो गई अबर्सरा राफ़िकरशन था है ने गर वोग देना शक्र गार्स अचा है तो सम्राइस दोनीत चालेंगे बहाफ अएल्स तो प्र मॉफबाथ प्रवाक्टूछ अच्डर प्रवम्मारत सबीज़िग जачते रलगर में अच्डरपेशफ काया जाया बन।ूराम, प्रॉम्माइ Cand अच् hemen में काया हुआνη को अच्छता है जा कनदूiseen हम जासों के अदेनलिग 2-6 पुण it's very hard to predict how much it will grow and how it will grow so the costing structure goes for a toss so how do you look at these three things is the key challenges that we sort of got on the canvas can we open and answer questions there is a door-to-door program there is a system that is waste-fickled there is a compass that has to be in 240 house so there is a door-to-door screen and the second thing I was wondering that in the end of the world there is a 10-Rupiah corporation which is 7-Rupiah waste-fickled and it is 10-Rupiah maintenance for CVO so what is this system there? yes in this system, the first question is we are building a pocket of 300-350 and we will do two waste-fickled and for two waste-fickled we will do a push-card for two waste-fickled in the market and the second thing you are saying that the cost of the corporation is not giving because the model should be self-sustainable and the corporation we are saying why are the administrative charges of the corporation why are they going to give you which we can reduce the cost of the corporation to reduce their cost of the corporation this is the user-fee model which is the service we do for citizen to pay the corporation तो कॉर्पोरेशन का जो अगला डिका अलग डिपार्डमेंट उसको अगर यह देना है तो अकाउंटर लगे ला यह लगेगा फिर वो जो खर्चा वो भी कम हो जाता है और बाकी भी खर्चा कम हो जाता है तो इसलिए पास साल के लिए अरेमिनिस्टेटु चार्ज़ देगा इस सब इसा नहीं देगा में देखिए खर्चा काम है तो उसको कैसे सुझाता है और जो वेस्पिकल्स है उनको आप कैसे करते हैं आपके साथ काम करने के लिए और जो पहले काम कर रहे थे इदर-दर फूंते ले उससे एक सर्विस प्रोविजन अब प्रोच जो है और से घरों में रिडिलरी जाके कने करना उसके आप क्या काम करते हैं यह काम हमने पिछले साफंपास साल में किया है आम हमारे जो स्टेख होल्डर्स हैं जो सिटीजन पहला इसरा कॉर्पोरेशन तीसरा कॉर्पोरेटर और जवता जो है आँए ले ने चुरू में, कॉर्पोरेटर को जाके हर मैने में एक मीटिंग लेते थे, उनको समझाते थे, हमारा वेस्पिकर डोटर डोडेली आएगा, कच्रा ठीक से उठाएगा, फिर उनकी भी पर्मिशन लगती है, क्योंकि उनका एरिया रहता है, और कॉर्पोरेशन को हमने पाइलट स केसा ट्रेनिंग लिए, कैसा हरज क्यों जाना चाहिए, जैसे वो बिनते थे कच्रा, केकेपी में, तो ये कभी, जब उनको लगता था, सुबह जाएंगे, शाम जाएंगे, कभी भी दूपैर जाएंगे, कभी भी जा सकते हैं, और जितना लगेगा, उतना ही कच्रा उठात ये स्वच मोडल में ऐसा नहीं चलेगा, टाइम पे जाना पड़ेगा, ये सब उनको ट्रेनिंग में हमने सिकाया है, फिर कैसा रहना चाहिए, वो सुबह कच्रा बिनने के लिए जाते थे, ये से ऊटके जाते थे, कुछ हाची सारीने पेंते थे, बालने करते थे, ये से ज ये बोल रही है कि सिटिजन के साथ अच्छा दरह से हमने बात करनी चाहिए, अभी भी नागरिक हमको कंपलेंट करते हैं, हिल्प लाइन पे, आपकी वेस्पिकर बहुत अरोगंट बात कर रही है हमरे साथ, थोड़े बहुत कंपलेंट आता है, लेकि वो भी हमने ट्रेनिं जब हम काम करते हैं, दस में से दो गर पैसा नहीं देगा, तो फिर ये काम कर रही है, पैसा नहीं मिल रहा है, तो थोड़ा जगड़ा होने की चांसेस बहुत ज़्यादा है, लेकिन हम ये भी बताते हैं, ये धीरे-धीरे हो जाएगा, अब जगड़ा मत कीजिएगा, तो ये पास साल में बहुत सरे ट्रेनिंग लिये हैं, और ये बदलाव फाइनली पास साल के बाद अच्छी तरह से आया है, रिजल्ट दीख रहे है, कॉर्पोरेशन को, कॉर्पोरेटर को, सब को, और वेस्पिकर को भी, तो बाकी जो 9000 वेस्पिकर हैं पूना में, वो सब दे बाद दीख में, कॉर्पोरेशन भी हमको ये पूच रहा है कि कै आपकी कैपेसिटी है, पूरा पूना कवर कर सकते हैं, कि आpping तो हमने इस सर्वे करके दिकाया है इतने सारे लोग है हमारे पास जो काम मांग रहे है भी तो उनके लिए काम चाहिए ही पुना की भी इतनी कैपिसिटी है कि वो 9000 वेस्पिकर को काम दे सके मतलब इतना होसोल्ट है तो पूरा दिकाया है तो मतलब आपी बहुत सारा इस सब्सक्राइब करते हैं तो मैं अपना एक्सक्राइब करूंगे कि एंड़ाबाद में हम लोगों ने इंडियू इस मतलब दो तरीके से होता है और भी जो चल रहा है जो कॉंपार्टर जो होते वो टेंडर भरते और उरको काम दिया जाता है पर हमारे साथ जो होता है त सब्सक्राइब को देना तो चैनलाइब उस तरह सहर हम करते हैं तो मुझे असा रगते है कि आप ही अपने एडिया में ऐसे को सीवियो बना कि सीवियो के साथ एमोई करके इंडियू को वैसे करोगे तो शायद भी हो सकता है एक्चुली हमारा मोरे यह है कि हम ड्रेटली कॉ करें बीच में कोई रखे दर कोई नहीं करेंगे और कभी हम कॉंट्रेक्ट सिस्टिम में कभी हम नहीं चाहिए तो कॉंट्रेक्ट तो कॉर्पोरेशन भी हमको बोल रहा था आप कॉंट्रेक्ट का फॉर्म वरे हमने बोला नहीं हम्मारी कॉपरेटिव हैं हम कभी भी पाइसा निकालना लेकिन यह जो मॉडिल है सवच्च का वो जो हर गर के पीछ आपको 10 रुपाय देते हैं यह मॉडिल भी अलग है थोड़ा और हमारे लिए इतना मुश्किल नहीं है इसा निकालना निकालना जैसे कि हमने बेनिफिट का पैसा वैसे निकाला है हम लास्ट में लास्ट हमारी स्टेज रहती है हम दरना कर सकते आंदोलन कर सकते हैं लेकिन हम एक्दम लास्ट में निरने लेते हैं और जब यह होता है तो पैसा निकालता है थोड़ा प्रेशर भी बढ़ जाता है कॉर्पर के उपर लेकिन हम लास्ट में रखते है और हो सकता है फिर भी यह जो मॉडल है भारत में आशियाखन में एक में मॉडल ऐसा है जो कॉर्परेशन ने इंफर्मल सेक्टर के साथ काम चलाया है तो यह अलगी मॉडल है तो यह मुश्क्किल रहें लेकिन बोड़ेव चालेंज है झाले ते वालो दो जब दिछान कॉम